बाई इतना दुखी क्यों है भाई उसने मुझे कभी काईनी की मैं उसकी दुनिया हूँ क्या पता तूसका गाउं हो तुम्सी पागल तुम्सी पागल भाई मैं ना सोच रहा हूं अमेर का गुमा हूँ पर ना एक बात समझ में ने आरी कितना खर्चा आजाएगा कोई खर्चा नियाएगा तो अब तो परिसान के हो रहा है चिल मार यार तो बाई जखमी दिल का क्या करूँ दो गुट डिटॉल के मार ले लेकिन भगवान का लाक लाक शुकर है तूस मुसीबत से कोसो दूर है अबे क्या हुआ गजू इतना उदास क्यों है यार मैंने कल अपनी गल्फरिंड के साथ प्रेंक किया अच्छा मैंने उसे बोला कि मैंने तुझे किसी ओर लड़के के साथ किस करते हो देखा है ओ वाई पिर उसका रिएक्शन क्या था वह रहने लगी और मांपे मांगने लगी बोली अब नहीं करूंगी बेभी बेभी में तुमारे लिए देखो ड्रेस लाया हूँ तो बेभी अच्छा मैं समझ गया कि तुम्हें क्या चाहिए और भाईया मैं ना समना तेरे शादी हो गई किससे लड़की से होती है और किससे ओगा मेरे भेंकी तो लड़के से हो गई बाई किसी की भी कीमत ना मरने के बाद ही उच्छी होती है कैसे देख जिंदा मुर्गी बीस रुपेगी और फ्राई एक सब पचास और बगल वाले रेस्टोरेंट पर दो डिवड़ सो की आती है बाई यार मैंने एक लड़की को प्रपोस किया लेकर ना वो तुझे पसंद करती है में को कैसे उसने बोला मैंने बोल आई लव यू तो बोल दिया I love you टू बाई टू तू जा रहे किसी ने डाक्टर से पुछा डाक्टर साहब ये बच्चे इतने सरारति क्यों होते हैं तो डाक्टर साहब ने क्या फैंटाइटिक जवाब दिया जो चीज बनती ही सरारत से हो वो सरीब कैसे हो सकती है भाई चल यार मचली काने चलते हैं नहीं यार उसमें काटे होते हैं तो चोर के दाडी में तिन का अगर लड़की चौर हुई तो तू आ रहा है ना कर शाम को पाटी में नहीं आ रहा हूँ यार मम्मी नहीं मान रहे तो एक काम करना देटोल साबून से नहा के मम्मी से बात करना लेकिन क्यों? क्योंकि मा माने देटोल का धुला